हेलो गाइज, एम सलोनी, वेलकम तो मैं चैनल सलोनी स्वैक, तोड़े आम गोंग तो सो यू हाव तो मेक बीटरूट फेस पैक, सो लेट स्टार्ट दा वीडियो सो गाइज, बीटरूट फेस पैक बनाने के लिए हमें चाहिए होगा एक बीटरूट, यानि चुकंदर, अब मैं इसको पील ओफ करके, ग्राइंडर में ग्राइंड कर लूँगे सो गाइज, मैंने इसको ग्राइंडर में अच्छे से ग्राइंड कर लिया है, आप देख सकते हो, यह कितनी अच्छी तरह से ग्राइंड हो गया है, अब मैं इसका जूस निकालके अलग कर लूँगे इस च्छनी की हल्च से मैं इसके जूस को अलग कर लूँगी अच्छी तरह से आप देख सकते हैं इसमें जूस अलग हो रहे हैं इसको मैं अच्छी तरह से और अच्छे से जूस सारे अलग कर लूँगी सबसे पहले मैं इसमें लूँगी वन टीस्पून बेशन इसमें मैं थोड़ा सा जो हमारा बीट रूट का पेश्ट जो निकला था उसको मैं मिक्स करूँगी और इसमें मैं वन टेबल स्पून मिक्स करूँगी बीट रूट जूस इसमें मैं थोड़ा सा मिक्स करूँगी अलवेर जेल यह पेश्ट काफी थीक है तो इसमें मैं थोड़ा सा रोज़ वाटर डाल के इसको थोड़ा सा पतला करूँगी इसमें मैं वन टेश्पून रोज़ वाटर मिक्स किया है मैंने तो आप देख सकते हैं यह अच्छी तर से पेश्ट बन के रेडी हो गया है अब इसको मैं अपने फेस पे अपलाई करूँगी आप और अपलाई करूँगी झाल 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 आरे इस मीज को छुक्यार्अ तो याज आप देख सकते हों मैंने पने के प्रॉग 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 य सपने के लिए इस प्रॉग है है इस पेश्ट को अब मैं इसको सूखने के लिए 15 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दूंगी आफ्टर डैट मैं अपना फेस वास कर लोंगी नॉर्मल वाटर से मैं 15 मिनट कंप्लीट हो चुके हैं आप देख सकते हो यह अच्छी तरह से सूख गया है तो अभी मैं अपना फेस वास कर लेती हूँ आप देख सकते हो अब मैं इसको अच्छी से टॉल के हैप से वाइप कर लोंगी आप देख सकते हो मेरे फेस पे एक पिंकिस ग्लो है जो कितना ब्यूटिफुल लग रहे है आप देख सकते हो मेरे फेस कितना ज्यादा ग्लो कर रहे है जाले हो आप लाइप कर देख सकते हूँ